परमसांती, परमसांती, परमसांती हमारे साथ आज दो हमारे मेमान मेरे निलक अंच दिक्षिस्त भाई साब है और हमारे सिप्रा बहन हमारे साथ है हम ये दोनों से पूछेंगे इनकी जो experience जो क्या है बेहत ग्यान जो के बारे में इनके बाप से कुछ पुछतास करेंगे और पहले मैं निलकंट दिक्षित भाई साब के पास आ रहा हूँ सो उनको मैं ये पुछना चाहता हूँ कि जो की वो बहुत सास्त्र पुरान बेद उपन इसरब में बहुत ज्ञानी ज्ञान रखते हैं और उसके साथ साथ तो ब्रह्मो कुमारीज में भी जाते हैं लेकिन ये बापु जी का बहुत का ज्ञान कम से कम छे मैना से में उनको दे रहा हूँ बिच बिच में वो हमरे घर में आते हैं आते जाते हैं उनको हम सुनाते हैं लेकिन अभी मैं पुछना चाहता हूं वाइजाभ आप जो है ना बापू जी का जो जो ग्यान आपने अपने सुना है जो अभी जो बहत की बहत के बहत की समय है अन्तीम समय है तो आपको क्या लग रहा है, यह जो जिक आरे को पर पहली जो उसके भिच हम की वह तरफ कंए उस ऑन सकती हैं भाप जी Deutsch के उसके भागे भर सकते हैं, पर पहले जो शिखे थे, इसके भीच में क्या लग रहा है, क्हा फिलिंग है आपकी में जानना चाहता हुँ जो ज्ञान है वो अंतिम सत्य की और नल जा करके मध्य में ही छोड़ देता और जैसे शास्त्रों में दिखा है राणचरीत मानस में भी कहा गया है काग भुसुंडी जी ने अनन्त ब्रह्मांडों में विचिरन किया और इनका ब्रह्मांड यही ब्रह्मांड है काख बुदुम्भी जी के इसमें यह आया है, मैं अरंध ब्रह्मान दो में विचरन किया, वहां हर ब्रह्मान में अपने अलग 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 ब्रह्मा विष्टु महेश थे, बहुत बढ़ी है, लेकिन राम एक ही दिखे है मुझको, राम दूसरे नहीं दिखे है, इसका मैं पूछना चाहता हूं, जो हद और बेहत के बीच में क्या आपकी परिवासा क्या है, जो आप बता रहते हैं, जब अनंतको टी ब्रह्मान बेहत की ब्रह्मान के साथ, जो कि एक ही ब्रह्मान का हम तुलना करते हैं, तो आपकी परिवासा क्या है, क्या है, हद और बेहत के बीच में आप डिफरेंस सोड़ा बताएंगे हद जो है मंदला कार महानि एक मंदल के अंदर एक सर्टी के अंदर जितनी थी है वो हद है लेकिन जो बेहद है वो अखंड मंदला कार है यानि कि स्पाईरल जो कातम नहीं होता हमेशे अपना एरिया बढ़ाता रहता है, और अन्तक तक जानने की कोशिश करता है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, दूसरी बात में आपको एक संखित, आपका समाप्त करके में अभी सिप्रावेहन के पास जाऊँगा, मैं लेकिन आखरी एक सवाल करना चाहता हूँ आपको याद होगा कि हमारे घर में के संखित योग हमने रखा था, बापुजी का, और आप उस दिन बापुजी का जो फोटो जहां जिस रूम में हम रखे ध्यान वगरा लगा रहे थे, आप टाइम पर नहीं आए लेकिन साम को आए, आप बोले कि मैं वहां बैटूँगा बापुजी के तरफ ध्यान किये, देखे और उसके बाद फिर आप अडमीट होगे, मेडिकल में हम लोग गय थे आपको मिलने के लिए, और आप जो है, क्या अनुभव आपने अपना अनुभव कुछ बता रहे थी, यहां जाने के बाद रात में आपका क्या हुआ, रात मे में अनन्त ब्रह्मांडों में विजिलन्ट करने लगा, पहले पांच ब्रह्मांडों में गया, पांच ब्रह्मांड के बाद बारा ब्रह्मांड में गया, बारवे ब्रह्मांड के बाद में ध्यान में बैठ गया, तो वहां मुझे 21 ब्रह्मांड की वो जोती दिखाई थी, और ती जोती और वो आ करके मेरे सीर के उपर ऐसे हाथ रह रही है कौन? वो जोती तो मैंने समझा कि आज जो शाम को बापु जी का मैंने किया है उसका परिणाम ये सपना है मुझको बहुत बढ़िया क्लापिंग किजे इनकी बहुत बढ़िया अभी मैं सिप्रा वहन में आपके पास आ रहा हूँ आपके बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ आप जो है इंडियान एरफोर्स में करीब चार-पांच साल जो है ना पतंजली यूगा टीचर थी और आप ट्रेंट थी और उसके बाद जो है ना आप वहां से जब हम एरफोर्स से आगे बाहर आगे तब आप जो है हम लोग भक्ति मार्ग में साई बाबा को पुझा कर रहे थे और हम जा रहे थे शिड़ी जा रहे थे बार-बार और उसके बाद धिरे-दिरे आपने मुझे एक बार पुझा था मुझे कहां दिखा ओ ब्रह्म कुमारी का अस्रम कहां है मैंने बोला 1985 में मैं जब आया था दिल्ली में मैं देखा था कहीं है कि यह है मैं ढूंड के मैं आपको वहां तक पहुंचाया लेकिन उसके बाद आप ब्रह्म कुमारी में मेरे से आगे बहुत दिन से है और उसके बाद अभी छे महिना से पहले लास शिक्स मन्त जो है ना आप बापो जी के साथ जुड़े हुए हैं और बापो जी को भी अहमदावाद में देखें दो बार अलेडी बापो जी को देख चुके हैं ठीक है अभी बरतमान स्थिति में जो है आपका योग ठीक से नहीं लग रहा था कुछ बीच में ब्रह्म कुमारी के साइट से और यह साइट से डिस्टरबन सुआता जो अभी क्या है आप क्या कहना चाहिए आपकी जो अनुफब के बारे में कुछ भी अपने अपने अनुफब बताते हैं और मेरे मन में यह था कि सब को बताते हैं मैं भी ब्रह्म कुमारी में थी और सी उसमें मुझे आवंद मिल्ता था लेकिन जब मैं बेहत cái आत्मा बन गई हो और बेहत के बाये में जानने लगी तो तबसे मुझे उ aqu s me उसके बाद मैं बेहत के बाद से योग लगाई, और मैं की ऑथरी की से योग लगाई, तो मुझे बहुत ही आनद लेकिन अभी कुछ दिन एक मेना के करीब होगा, तो जबी मेरी योग लगाने बैठती हूं, तो मुझे लगता है कि कोई मुझे डिस्टर्ब कर रहा है, हाँ, और थोड़ी देर के बाद मेरे सामने से लाइट चड़ी जाती है, अजीब अजीब सी, काले काले ये आते हैं, तो मैं जानती हूं कि मेरे असपास बहे हैं, सभी नेगेटिव आत्मा हैं, तो साय गोग मुझे डिस्टर्ब कर रहा हैं, लेकिन इसके लिए मैं दुखी थी, तो बापो जी ने जब कहा कि आप पूरे रात दिन वीडियो लगा कर रख दीजे और बड़ी देवतार उपका आत्माएं आएंगे और ये वीडियो सुनेंगे, और वो आपके घर में आपको हेल्प भी करेंगे, तो इससे मेरे उस्साओं मह उस्साओं बढ़ गई, तो मै इगदिन ऐसे ही सुबा चार बजे उटके में योग लगाती हूं, तो जब मैंने योग लगा रही थी, तब मुझे योग नहीं लगा उसंते ही, तब मैंने कहा कि वोई उसी समय ने, सुबा चार बजे मैंने कहा कि ये आत्माओं, मैं तो आप सब के लिए वीडियो लगा नच परक्यू हूं पपुजी की ज्ञान आप ले रहे हूं और बापुजी को बोलते थे की मुझे help करो रहे हमें कोई चीज की जरूद कुछा है लेकिन आप नीका नीका नीज लग रही है इसलिए मैं बहुत दुखी हूं और में सत्य बता रही हूं, उसके बाद से अब तक जब भी में और माइटी ओधिलिटी को रोग रगाती हूं, तिनी लाइटिंग और इन्नी पने में खुश रहती हूं, और बापोजी का सुरूप लेके भी योग रगाती हूं, ति कोई डिस्टाप नहीं, उसे में बहुत बहुत बड़िया, बहुत बड़िया, बहुत बड़िया, और बेहत की परमसांती, आप बेहत की परमसांती, सोचो, बोलो, परमसांती मिल जाएगी, बेहत की परमसांती, सोचो, बोलो, परमसांती मिल जाएगी, बेहत की परमसांती, बेहत की परमसांती,